दोस्त, समझना है ज़िंदगी तो पीछे देखिए और जीना है ज़िंदगी तो आगे देखिए। मैं ये क्यों कह रहा हूँ ये मैं थोड़ी देर बाद बताऊँगा, ठीक है। तो मैं अर्पित द्विवेदी एक बार फिर से स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके अपने स्टडी चैनल EXAMgyan Mantra में। तो दोस्तों, कल UPSSSC ने एक और नोटिफिकेशन निकाला था PET के अकॉर्डिंग। मैंने जो अपने ग्रुप्स हैं, अपना टेलीग्राम ग्रुप है सबसे पहले, ठीक है, उन ग्रुप्स में और टेलीग्राम ग्रुप पे उस पूरे अपडेट को डाल दिया था कि इसमें जो इम्पोर्टेंट पॉइंट हैं वो क्या क्या है। क्या है, वीडियो बनाने में थोड़ा टाइम लगता है, लेकिन जैसे ही वो नोटिफिकेशन आया था मैंने उसको तुरंत डाल दिया था अपने ग्रुप्स में और अपना जो टेलीग्राम ग्रुप है उसमें। तो अगर आप ज्वाइन करना चाहें ग्रुप को, व्हाट्सएप ग्रुप को या फिर टेलीग्राम ग्रुप को, तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। इंपॉर्टेंट अपडेट्स वगैरह जो भी रहते हैं सबसे पहले उस पर आपको मिल जाएंगे। तो दोस्तों बात करेंगे कि कल आयोग ने क्या कहा है आपकी UPSSSC PET exam को लेके, आयु में क्या रहेगी, आपकी क्वालिफिकेशंस क्या रहने वाली हैं, ठीक है, सब कुछ UPSSSC ने क्लियर किया है कि किन किन विभागों में आपके लिए जो पद रहेंगे, ठीक है, किन किन विभागों के लिए आपको PET क्लियर करना अनिवार्य है। अगर आप UPSSSC के किसी स्पेसिफिक एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, आपका टारगेट यही है कि आप उस एग्जाम को क्रैक करें, तो PET आपको क्रैक करना बिल्कुल अनिवार्य रहने वाला है। तो पूरे इस अपडेट को कवर करेंगे। इसमें आपकी एज वगैरह का भी बताया गया है, साथ ही साथ किन किन पदों के लिए, किस group C, group B, group A, कौन से पदों के लिए अनिवार्य है आपका PET, सब कुछ दिया गया है, ठीक है। तो ये दिया गया उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग लखनऊ, ठीक है, विज्ञापन संख्या एक परीक्षा 2021। आगे देखते हैं तो इसका पॉइंट नंबर टू देखो। सबसे पहले ऑनलाइन आवेदन करने की तिथि, तो दोस्त 21 जून 2021 की मध्यरात्रि तक जिन लोगों ने फॉर्म को अभी तक अप्लाई नहीं किया है, भैया लास्ट का वेट काहे कर रहे हो तुम लोग, ठीक है, 21 तारीख का इंतजार कर रहे हो क्या? आज ही फॉर्म को अप्लाई कर दो, आज नहीं तो कल 100% कर देना। जितने भी मेरे साथी हैं EXAMgyan Mantra के, कल तक आप फॉर्म अप्लाई कर दोगे, ठीक है, प्रॉमिस करो ये, ठीक है। लास्ट तक मत बैठो, वेबसाइट, ठीक है, 20 से 30 लाख बच्चे 100% इसको अप्लाई करेंगे तो वेबसाइट थोड़ी गड़बड़ा गई या फिर इसके सर्वर वगैरह चले गए तो फिर दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। चलिए उसके बाद दोस्तों प्रारंभिक अर्हता परीक्षा की अनिवार्यता देख लो। तो उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की परिधि में आने वाले विभिन्न विभागों के विभिन्न पदों पर चयन हेतु, यानी कि जिन एग्जाम्स को UPSSSC कराता है, PET की परिधि सिर्फ उन एग्जाम्स के लिए आएगी। आपके बाकी जो एग्जाम्स हैं, जैसे कि यूपी पुलिस का एग्जाम हो गया या फिर टीचर वाला जो एग्जाम होता है आपका, ठीक है, सुपर टेट जिसको कहते हैं, उसके लिए PET अनिवार्य नहीं है। UPSSSC की परिधि में जितने भी एग्जाम्स आते हैं उनके लिए PET देना आपको अनिवार्य होने वाला है, ठीक है। उसके बाद देखते हैं दोस्तों, तो आयोग द्वारा विज्ञप्ति किए जाने वाले किसी भी पद पर चयन हेतु मुख्य परीक्षा के लिए अभ्यर्थी की श्रेणीवार लंबवत व क्षैतिज आरक्षण के अनुसार मेरिट बार शॉर्टलिस्टिंग करके प्रारंभिक अर्हता परीक्षा के स्कोर के आधार पर ही की जाएगी। शॉर्ट लिस्टिंग यहाँ पे आपकी मेरिट के आधार पर की जाएगी, ठीक है।
यानी कि जब आपका जो मेन एग्जाम होगा उसमें आपकी शॉर्ट लिस्टिंग किसके आधार पर की जाएगी, आपके नंबर के आधार पर की जाएगी। अगर आप ज़्यादा नंबर लाते हैं तो भैया शॉर्ट लिस्ट हो जाओगे। और ये मत समझना कि जैसे पाँच हज़ार भर्ती निकली तो सिर्फ दस हज़ार बच्चों को एग्जाम के लिए बुलाया जाएगा। कम से कम लिखवा लो मुझसे, अगर किसी भी पाँच हज़ार वैकेंसी के लिए एग्जाम आपका कराया जा रहा है तो कम से कम मिनिमम पचास हज़ार बच्चे बुलाए जाएंगे आपके उस एग्जाम को देने के लिए। इतने तो आप इंटेलिजेंट हो, मुझे पता है कि उन पचास हज़ार में आ जाओगे, ठीक है। आगे देखो दोस्तों, तो यदि किसी अभ्यर्थी द्वारा प्रारंभिक अर्हता परीक्षा में प्रतिभाग नहीं किया गया तो उसके द्वारा आयोग द्वारा आयोजित की जाने वाली किसी भी परीक्षा, मुख्य परीक्षा हेतु आवेदन नहीं किया जा सकेगा। यानी कि जो लोग पीईटी को नहीं देंगे वो UPSSSC द्वारा निकाले जाने वाले किसी भी भर्ती को आगे की अप्लाई नहीं कर पाएंगे। कोई भी मेन वैकेंसी निकली, जैसे कि लेखपाल हो गया या फिर आपका जूनियर असिस्टेंट हो गया, टेक्निकल असिस्टेंट हो गया, कोई भी वैकेंसी जो आपकी UPSSSC द्वारा निकाली जाती है डायरेक्ट आप उसको अप्लाई नहीं कर पाओगे। पहले पीईटी देना पड़ेगा, उसको उसमें शॉर्ट लिस्ट होना पड़ेगा, ठीक है, उसके बाद आप उसमें बैठ पाओगे। आगे देखें दोस्तों, तो किसी भी मुख्य परीक्षा है तो ये हो गया हम लोगों का। साथ ही साथ यह स्पष्ट किया जाता है भैया, UPSSSC द्वारा यह स्पष्ट किया जाता है कि मात्र प्रारंभिक अर्हता परीक्षा के परिणाम स्कोर के आधार पर किसी भी पद के सापेक्ष चयन किए जाने हेतु कोई दावा स्वीकार नहीं होगा। अगर आप लोग UPSSSC PET को देते हैं, उसमें अच्छा स्कोर करते हैं, तो आप ये नहीं कह सकते कि हमको नौकरी दे दो, ठीक है। मेन एग्जाम आपको देना पड़ेगा, उसमें जब आप लोग क्वालिफाई हो गए उसके बाद ही आपकी नौकरी पक्की होगी। नेक्स्ट देखते हैं पॉइंट नंबर फोर, आयोग की परिधि में आने वाले पद। तो सीधा इसमें ये समझ लो कि जो ग्रुप सी की वैकेंसी आयोग निकालता है, फॉर एग्जाम्पल लेखपाल एग्जाम आपका, आपका ग्राम विकास अधिकारी, ग्राम पंचायत अधिकारी, जो जूनियर असिस्टेंट एग्जाम होता है, लैब टेक्नीशियन, कृषि प्राविधिक जिसको हम लोग एग्रीकल्चर टेक्निकल असिस्टेंट कहते हैं, साथ ही साथ गन्ना पर्यवेक्षक होता है आपका, ठीक है, एग्रीकल्चर वाले बच्चों के लिए। तो ये कुछ वैकेंसीज हैं जो मेन वैकेंसीज हैं, अब हम लोग कह सकते हैं जो मंडी परिषद वाली वैकेंसी होती है, ठीक है। तो ये कुछ वैकेंसी हैं जो ज़्यादा मात्रा में निकलती हैं, यही मेन वैकेंसी आपकी कहलाती हैं। तो इनके पहले आपको पीईटी देना अब अनिवार्य हो गया है, ठीक है। ग्रुप सी की भर्ती, सिर्फ ये याद रखो कि जो भी ग्रुप सी की भर्ती है UPSSSC की परिधि में आती हैं, उनके लिए आपको पीईटी देना अनिवार्य है यहाँ पे, ठीक है। चलिए आगे देखो शैक्षिक अर्हता क्या है। तो दोस्तों दिया गया है पीईटी में प्रारंभिक परीक्षा में हाई स्कूल या फिर समकक्ष अथवा उससे उच्च शैक्षिक अर्हता धारित करने वाले अभ्यर्थी आवेदन कर सकेंगे। तो मिनिमम आपकी क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए, हाई स्कूल या फिर उसके कोई समकक्ष। और हाईएस्ट आप चाहे पीएचडी करें हो चाहे कुछ करें हो, हाईएस्ट कुछ नहीं होता है इसमें, ठीक है। मिनिमम टेंथ पास आपको दस पास होना अनिवार्य है। और एज का भी मैं बता देता हूँ, मिनिमम आपकी अठारह वर्ष एज होनी चाहिए और मैक्सिमम आपकी चालीस साल एज होनी चाहिए।
एज हो गया अपना, अपनी शैक्षिक अर्हता हो गई, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आगे देखते हैं, आरक्षण तो हो ही गया, ये आरक्षण किस किस को मिलेगा, ओबीसी, एससी, एसटी और ईडब्ल्यूएस को, ठीक है। इसमें परीक्षा योजना और पाठ्यक्रम, तो दोस्तों प्रारंभिक अर्हता परीक्षा के पाठ्यक्रम को सर्वसाधारण के लिए सूचना, पाठ्यक्रम तो यानी कि इसका सिलेबस तो वेबसाइट पर डला है, मैंने अभी दो तीन बार बता दिया है आपको। एक बार फिर से ग्रुप में मैं इसकी पीडीएफ अपलोड कर दूंगा सिलेबस की, ठीक है, उसको देख लेना। कुछ नहीं है, पचास परसेंट ये मान लो कि जीके है, पाँच नंबर की इंग्लिश, ये स्पेशल है, इसको छोड़ देना, इंग्लिश में टाइम बर्बाद मत करना। बाकी ये समझना कि पंचानवे नंबर का पेपर आपका आएगा, उसमें से पैंसठ नंबर आपको लाना है, क्वालिफाई हो जाओगे, ठीक है। ये शॉर्ट मैंने थोड़ा बता दिया। <laughs> चलो आगे देखते हैं। तो परीक्षा की तिथि साथ साथ दिया गया है, प्रारंभिक अर्हता परीक्षा 2021 की तिथि से आयोग की वेबसाइट के माध्यम से यथासंभव सूचित किया जाएगा। कुछ लोग कह रहे थे सितंबर में एग्जाम होगा, भैया नहीं हो पाएगा, ठीक है। 20 से 30 लाख, मैं तो यही कहता हूँ 30 लाख से अधिक बच्चे इसको अप्लाई करेंगे, क्योंकि 10 पास बच्चे चाहिए हैं इसमें, 18 साल एज चाहिए है। ये मान लो मैक्सिमम मिनिमम, ठीक है, मैक्सिमम नहीं, मिनिमम 30 लाख बच्चे इसको अप्लाई करेंगे, ओके। तो सितंबर में तो एग्जाम नहीं होगा दोस्त। स्कोर दोस्तों देखो, प्रारंभिक अर्हता परीक्षा में प्रतिभाग करने वाले अभ्यर्थी का स्कोर परीक्षा परिणाम आयोग की वेबसाइट पर अपलोड किए जाने की तिथि से एक वर्ष तक मान्य होगा। यानी कि जो आपकी शॉर्ट लिस्टिंग होगी, जब आपका एग्जाम हो जाएगा उसके बाद आपके नंबर आ जाएंगे, आप शॉर्ट लिस्ट हो गए, उसके एक साल तक मान्य रहेगा। अब ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि एक साल के अंदर आयोग हंड्रेड परसेंट कुछ वैकेंसीज निकालेगा, ठीक है, कुछ बड़ी वैकेंसीज निकालेगा, वरना ये क्या फ़ायदा आपकी पीईटी एग्जाम कराने का, ठीक है। तो ये एक थोड़ा साइन होता है कि भैया पीईटी के बाद भी कुछ निकलेगा। कुछ लोग यार बहुत ज़्यादा <laughs> डीमोटिवेट रहते हैं, ठीक है, मैं अलग वीडियो बनाऊंगा उन चीज़ों के लिए, ठीक है। तो दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट थे, क्या क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट हो गया फिर से देख लो। सबसे पहले इंपॉर्टेंट हो गया आपका ऑनलाइन की अंतिम तिथि क्या है, तो दोस्तों 21 जून 2021 आपकी अंतिम तिथि है। आयोग की परिधि में आने वाले जो पद रहते हैं सिर्फ उनके लिए पीईटी आपको देना पड़ेगा। ग्रुप सी की जो वैकेंसीज रहती हैं उनके लिए सिर्फ पीईटी आपको देना पड़ेगा। आयु मिनिमम आपकी 18 वर्ष हो सकती है, इसमें मैक्सिमम 40 वर्ष हो सकती है आपकी। और जो रहती हैं ओबीसी एससी एसटी उनमें थोड़ा यहाँ पे छूट भी मिल सकती है। आप अगर ओबीसी एससी या फिर एसटी से रिलेटेड हो तो आप मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है। इसका ऑफिशियल जो नोटिफिकेशन है उसकी लिंक उसमें आप चेक कर लेना। साथ ही साथ शैक्षिक अर्हता इसमें क्या होनी चाहिए, तो आप मिनिमम 10 पास होना चाहिए, उसके बाद मैक्सिमम आप कुछ भी किया हो, एमएससी पीएचडी कुछ भी, ठीक है। आयु सीमा मैंने बता दिया। उसके बाद क्या है आरक्षण, तो ओबीसी एससी एसटी और ईडब्ल्यूएस के इसमें आरक्षण मिलेगा।
और मुख्य परीक्षा में उनकी आरक्षण के आधार पर ही शॉर्टलिस्टिंग की जाएगी। उसके बाद पाठ्य योजना सिलेबस मैंने आपको जैसा कि बता दिया 50 परसेंट इसमें जीके है, जिसमें आपकी साइंस, स्टडी के, करंट अफेयर यही सब रहने वाला है, ठीक है। और 50 परसेंट आपके अदर टॉपिक रहेंगे। पाँच परसेंट की पाँच क्वेश्चन सिर्फ मैथ के आने हैं, पाँच रीजनिंग के आने हैं, पाँच की इंग्लिश आनी है, पाँच की हिंदी आनी है और दस दस नंबर के आपके मैथ से रिलेटेड ही क्वेश्चन आने हैं, ठीक है। ज़्यादा कठिन सिलेबस कुछ नहीं है, जीके ही थोड़ी इसमें टफ रहने वाली है। चलो तो ये दोस्तों इंपॉर्टेंट पॉइंट थे, ठीक है, पीईटी के इंपॉर्टेंट पॉइंट थे। मैंने थोड़ा थोड़ा अच्छे से बता दिया आपको कि अगर आप लोग अप्लाई कर रहे हैं पीईटी तो इतना आपको जानना बिल्कुल अनिवार्य है, ठीक है। आपके दोस्तों मुझे सुझाव चाहिए है, आप अगर कोई भी सुझाव देना चाहें EXAMgyan Mantra से रिलेटेड तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। साथ ही साथ एक मेरी विनती है आप सभी लोगों से, एग्जाम्स की डेट के बारे में दोस्तों देखो आ, कुछ लोग कहते हैं सितंबर में हो जाएगा, कुछ लोग कहते हैं कि UPSSSC सिर्फ लॉलीपॉप दे रहा है, <laughs> ठीक है, यूपी गवर्नमेंट सिर्फ लॉलीपॉप दे रही है, कुछ नहीं, अगले साल चुनाव है तो ये सब ड्रामा कर रही है, ऐसा कुछ नहीं है। देखो आप अपने सुझाव मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर देना कि आप लोग क्या सोचते हैं पीईटी एग्जाम के बारे में। और एक और बात कि एग्जाम डेट के बारे में आप लोग क्या सोचते हैं कि एग्जाम कब तक होना संभव है, ठीक है। आप लोगों के पास भी बहुत जानकारी रहती है तो आप लोग भी शेयर करें कि एग्जाम से रिलेटेड आप क्या सोचते हैं, कब तक पीईटी एग्जाम यहाँ पे होना संभव है। फिर मिलते हैं दोस्तों। चलिए आप लोग थे EXAMgyan Mantra पे। साथ ही साथ इंपॉर्टेंट बात एक और बता दूं, जो लोग लेखपाल एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और बीडीओ री एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो बीडीओ री एग्जाम के लिए बीडीओ के तीन सॉल्व पेपर जो ऑफिशियल सॉल्व पेपर हैं वो अवेलेबल हैं EXAMgyan Mantra पे, वो आपको मिलेंगे लेखपाल कोर्स के साथ। जो लोग लेखपाल कोर्स को लेना चाहें एक सौ साठ रुपये में लेखपाल का कोर्स अवेलेबल है। लेखपाल का कंप्लीट सिलेबस आपको प्रोवाइड किया जाएगा। लेखपाल के दो ऑफिशियल पेपर उसमें प्रोवाइड किए जाएंगे। UPSSSC की पूरी प्रीवियस जीके आपको प्रोवाइड की जाएगी। ग्राम विकास, यूपी जीके, एग्रीकल्चर, मैथ, हिंदी सब कुछ प्रोवाइड किया जाएगा, ठीक है। स्टैटिक जीके भी उसमें रहेगा। तो जो लोग लेना चाहें सिर्फ एक सौ साठ रुपये में आप उनको ले सकते हैं। और कुछ लोग कहते हैं कि भाई महंगा है, तो दोस्त उसमें कम से कम बारह पीडीएफ आपको मिलने वाली हैं, ठीक है। और अगर आप लोग बारह से भाग दो एक सौ साठ में, <laughs> ठीक है, तो बहुत छोटा सा प्राइस हो जाता है। स्पेशली आपको ग्राम समाज जैसा जैसा इम्पोर्टेंट पार्ट मिल रहा है तो बहुत ज़्यादा ये आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। ज़बरदस्ती कुछ नहीं है, जो लोग लेना चाहें मैं तो यही कहूँगा हेल्पफुल रहेंगे आपके लिए, ठीक है। फ्री मैं इसलिए नहीं देता हूँ कि मैं फ्री दे दूंगा, आप उसकी कद्र बिल्कुल नहीं करोगे, ठीक है। जो लोग लेना चाहें डिस्क्रिप्शन में आपको हमारा नंबर मिल जाएगा व्हाट्सअप का, आप उस पर मैसेज करके डेमो वगैरह देख सकते हैं। और कोर्स लो, नोट्स लो या फिर नहीं लो, ठीक है, वो आपकी मर्जी है, लेकिन दोस्त तैयारी करते रहो, ठीक है, क्योंकि ज़्यादा टाइम नहीं मिलेगा, चार से पाँच महीने मिलेंगे पीईटी के लिए, उसके बाद अच्छी खासी बड़ी वैकेंसी आने वाली है, ठीक है। क्योंकि इसमें पीईटी के सिलेबस में नोटिफिकेशन में दिया गया है ना कि एक साल तक मान्य रहेगा, तो एक साल के अंदर आपको कोई वैकेंसी तो निकालनी पड़ेगी ना, ठीक है। चलिए मिलते हैं दोस्तों, जय हिंद, जय भारत, भारत माता की जय, have a great day.